Hello everyone, welcome to study with Gyan Prakash. Navodaya Vidyalaya Samiti की ओर से tgt, pgt और प्रिंसिपल के लिए साथ ही साथ जो मिसलेनियस अदर post होती है like as physical education teacher और लाइब्रेरियन वगैरह के जो पद थे, तो उस पर जो परीक्षा होनी थी उसको लेकर काफ़ी दिनों से सस्पेंस चल रहा था। फिलहाल एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी हुआ है, तो आप यहाँ पर भी देख सकते हैं और नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर भी मिल जाएगा व्हाट्स न्यू में। एक्चुअली मैं बार बार जो है ऊपर नीचे हो रहा है, तो जो पहला ही आपको लिंक मिलेगा उसी पर आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगी। तो क्या नोटिस आई है, नोटिस देख लीजिए, आपको हर बात बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। कुछ परीक्षाएं पोस्टपोन हुई हैं और कुछ परीक्षाओं की डेट बिल्कुल डिक्लेयर हो गई है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये नवोदय विद्यालय समिति की ओर से 19 नवंबर को एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है। नोटिस, नोटिस में क्या है, थोड़ा सा मैं इसको जूम करता हूँ ताकि आप देख पाएँ इसको। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि notice regarding conduct of computer based test CBT for various teaching post notified under direct recruitment drive 2022-23। अच्छा, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट वाले में कुल लगभग 1616 पद थे ऑल इंडिया लेवल पर। स्पेशल रिक्रूटमेंट ड्राइव 2022-23 ये नॉर्थ ईस्ट रीजन में लगभग 854 के आसपास पद थे या सो लाइक that, जो कुछ भी रहे हों। और जो डिपार्टमेंटल एग्जामिनेशन होने थे तो उसके बारे में यहाँ पर एक नोटिस लगाई गई है। इसमें देखिए एग्जाम डेट बिल्कुल क्लियर कर दिया गया है। जिन जिन परीक्षाओं के लिए, मतलब जो जो यहाँ पर पद हैं, टीजीटी है, मिसलेनियस कैटेगरी ऑफ टीचर्स है, तो इसमें आप समझ सकते हैं कि देखो जो मिसलेनियस कैटेगरी ऑफ टीचर है इसमें फिजिकल एजुकेशन टीचर का हो जाएगा, लाइब्रेरियन का हो जाएगा और जो बाकी के पद थे वो हो जाएंगे, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पर तो परीक्षा हो रही है, लेकिन कुछ पदों के लिए नहीं हो रही है। आगे मैं उसके बारे में बताऊंगा। फिलहाल तो आप ये समझिए कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट ड्राइव 2022-23 में इसमें लगभग 1616 पद थे। तो इसके लिए अगर आप देखेंगे तो टीजीटी की जो परीक्षा है फॉर ऑल द सब्जेक्ट, ठीक है, तो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट ड्राइव के अंतर्गत टीजीटी के सभी विषयों की जो परीक्षा है यह 29 नवंबर को हो रही है, दो शिफ्टों में। मॉर्निंग शिफ्ट रहेगी 9 बजे से लेकर 12 बजे तक, इवनिंग शिफ्ट रहेगी 2 बजे से लेकर 5 बजे के बीच में। तो ये दो शिफ्ट रहेगी, ठीक है। इसके बाद देखेंगे अगर आप तो मिसलेनियस कैटेगरी में जो परीक्षा होनी है वो 30 नवंबर को होनी है। ध्यान रखिएगा कि यह डायरेक्ट रिक्रूटमेंट ड्राइव के अंतर्गत जो टीजीटी और मिसलेनियस है उसकी एग्जाम डेट मैं अभी बता रहा हूँ आपको। तो जो मिसलेनियस कैटेगरी की परीक्षा होनी है वो मॉर्निंग शिफ्ट में रहेगी 9 बजे से लेकर 12 बजे के बीच में, ठीक। इसके बाद अगर आप देखेंगे स्पेशल रिक्रूटमेंट ड्राइव के अंतर्गत जो नॉर्थ ईस्ट रीजन के लिए जो पद थे उसमें जो टीजीटी की परीक्षा थी वो 28 नवंबर को होगी और मिसलेनियस कैटेगरी ऑफ टीचर्स की जो परीक्षा होगी वो 30 नवंबर को होगी, ठीक है।
तो शिफ्ट का टाइम आप देख लीजिएगा। वैसे एग्जैक्ट जो डेट और समय रहेगा, डेट और टाइम, वो आपके एडमिट कार्ड पर रहेगा। तो एडमिट कार्ड अभी नहीं आए हैं। एडमिट कार्ड कब आ रहे हैं आगे मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद लिमिटेड डिपार्टमेंटल एग्जामिनेशन के अंतर्गत जो पीजीटी की परीक्षा होनी थी वो परीक्षा हो रही है 28 नवंबर को इवनिंग शिफ्ट में 2 बजे से 4:30 बजे के बीच में। तो ये टाइम टेबल आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा। वैसे ये जो पूरा नोटिफिकेशन है इसको इस वीडियो के बाद जरूर जाकर पढ़िएगा, जिसको मैं शेयर कर दूंगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा डाउनलोड करने का, डायरेक्ट लिंक। और ये भी कि जो अगर आपने हमारा Telegram channel study with Gyan Prakash join कर रखा है तो वहाँ पर भी आपको ये मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक पोर्टल रहेगा, पोर्टल का नाम आप यहाँ पर देख सकते हैं, C B S E items dot N I C dot in dash N V S recruitment dash, जो कुछ भी लिंक काफ़ी लंबा है, तो इसी लिंक पर आपको जो है एडमिट कार्ड अवेलेबल कराए जाएंगे। लेकिन कब, देखो ये जो परीक्षाएं हो रही हैं उनतीस तीस, अट्ठाईस उनतीस तीस को जो परीक्षाएं हो रही हैं डायरेक्ट स्पेशल रिक्रूटमेंट और डिपार्टमेंटल एग्जामिनेशन वाली, इसका जो एडमिट कार्ड होगा आपको इस वेबसाइट पर, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, इस पर क्लिक करके आप 25 नवंबर से डाउनलोड कर पाएंगे। कब से? 25 नवंबर से, ठीक है। और कुछ परीक्षाएं पोस्टपोन हुई हैं। कौन कौन सी पोस्टपोन हुई हैं? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट ड्राइव 2022-23 और स्पेशल रिक्रूटमेंट ड्राइव 2022-23 के लिए जो पीजीटी का पद है, आप यहाँ पर देख रहे होंगे डायरेक्ट वाले में और स्पेशल वाले में पीजीटी के पद नहीं है, तो इसकी जो परीक्षा होगी। और प्रिंसिपल और लिमिटेड डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन जो परीक्षा होनी है, जो यहाँ पर अभी उल्लेखित नहीं है, इसकी जो परीक्षा होगी, जैसे कि इसमें वाइस प्रिंसिपल और प्रिंसिपल के पद भी रहेंगे, ये पोस्टपोन कर दिए गए हैं। अब कितने दिनों के लिए पोस्टपोन हुई हैं ये बात यहाँ पर नहीं लिखी गई है। परीक्षा कभी भी हो सकती है, तो आप अपनी पूरी तैयारी रखें, ठीक है। और बाकी जो इन्फॉर्मेशन होगी आपको वेबसाइट के माध्यम से मिलती रहेगी। तो देखो चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। उसके बावजूद भी आप लोग Telegram channel study with Gyan Prakash को जरूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि कभी-कभी होता ये है कि यूट्यूब जो होता है वो आपको नोटिफिकेशन भेजता ही नहीं है, लेकिन टेलीग्राम पर यह दिक्कत नहीं होती है। टेलीग्राम अगर आपने ज्वाइन किया हुआ है तो मैं हर वीडियो को और हर जानकारी को टेलीग्राम पर शेयर करता हूँ, तो वहाँ से आप डायरेक्टली जो कुछ भी इन्फॉर्मेशन रहती है डायरेक्टली आप पा सकते हैं, मतलब बिना भी यूट्यूब पे गए भी व्हाट्सअप की तरह मैं आपसे कनेक्ट रहता हूँ। तो टेलीग्राम को आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम का नाम है at the rate study with Gyan Prakash, link video के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखा है, ठीक है। अच्छा, अब एडमिट कार्ड के लिए आपको कहाँ पर जाना होगा, तो एक तो लिंक, डायरेक्ट लिंक मैंने आपको बता दिया था। दूसरा ये होगा कि जब आप 25 तारीख को यहाँ पर आएंगे तो यहाँ देख रहे हैं आप, यहाँ पर आपको कहाँ जाना है, रिक्रूटमेंट में जाना है। उसके आगे यहाँ आप देखेंगे तो एडमिट कार्ड का लिंक दिया गया है, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। और अभी फ़िलहाल यहाँ पर देखेंगे अगर आप तो कोई मतलब विशेष जानकारी नहीं दी गई है। ये 14 मार्च के बाद कोई भी अपडेट यहाँ पर नहीं है।
चौदह मार्च तक का ही अपडेट है यहाँ पर दिया गया। तो हालांकि ये वेबसाइट जो है पच्चीस नवंबर को जब आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो वहाँ पर क्लिक करके आप लोग उसको डाउनलोड कर पाएंगे। वैसे भी मैं सारी जानकारी आपको यहाँ पर देता रहूँगा और study with Gyan Prakash dot com हमारी जो वेबसाइट है उस पर भी मैं आपको लिंक उस समय उपलब्ध करवा दूंगा, तो वहाँ पर भी आप विजिट कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये थी पूरी इन्फॉर्मेशन, और अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट है तो आप निश्चित रूप से कमेंट कर दीजिएगा, और अगर कोई भी डाउट रहेगा तो मैं उस पर आपको पूरी हेल्प दूंगा, ठीक है। और पर्सनल कोई अगर आपकी क्वेरी है तो आप मुझे study with Gyan at the rate Outlook dot com पर ई मेल कर सकते हैं। Thank you so much, please do like and share.